स्वागत है दोस्तों आपका एक और वीडियो में। हमने ये देख लिया था कैसे अमेरिका और यूएसएसआर कोरिया में, जर्मनी में, बर्लिन, कोंगो में भिड़ गए थे। लेकिन इसके बाद जब इनको कैजुअलिटीज़ हुई, इन्हें ये पता चल गया कि भिड़ना सही नहीं है, Cold War ही सही है। कोरिया में 1950 53 के बीच में और जर्मनी में 61 इनके बीच में, कोंगो में सिक्सटीज़ के बीच में। तो ये सिक्सटीज़ का मामला चल रहा था। लेकिन जब इन्हें पता चला कि हमें अपने बड़े हथियारों को काबू में रखना चाहिए, अब ऐसा तो होगा नहीं एक काबू में रख ले, काबू में दोनों रखेंगे तभी बात बनेगी, है ना। तो इन्होंने तय किया कि हम दोनों टेबल पे बैठ के समझौता करेंगे कि कुछ कम मैं करूं, कुछ कम तुम करो। ठीक जी। 1917 का जितना भी ये डिकेड है, इसमें ये सारी treaties हुई। इनको कहते हैं हम arms reduction treaty. Arms का मतलब ताकत, उसको कम करना, क्योंकि ताकत सिर्फ आपके पल्ले में नहीं है, ताकत दुनिया को भी नुकसान पहुंचाएगी। जो आपकी ताकत है ना, न्यूक्लियर पावर वाला एक देश ताकतवर होता है, हमने मान लिया, लेकिन वो खतरनाक भी होता है दुनिया के लिए। ठीक जी। तो पहली ट्रीटी साइन करी गई LTBT treaty, limited test ban treaty. जैसे कि नाम में टेस्ट बैन, न्यूक्लियर का जो टेस्ट है ना उसी को बैन कर दिया। इसमें क्या कहा गया, 5 अगस्त 1963 में ये साइन करी गई। इसमें भैया कह दिया ना ही आप एटमॉस्फेयर में जो आसमान होता है उसमें, ना ही धरती पर, ना ही पानी में, और ना ही अंतरिक्ष में। हरकत तो देखो, अंतरिक्ष में भी, अंतरिक्ष में भी आप नहीं कर सकते न्यूक्लियर टेस्ट। और ये ट्रीटी इसलिए बनाई गई थी ताकि जो हमारे ताकत की चीज़ें हैं जैसे कि न्यूक्लियर वगैरह वो कम हो जाए, दुनिया का रिस्क कम हो जाए। दुनिया बारूद के ढेर पे बैठी थी, अब भी बैठी है वैसे, ये कम करने के लिए। और ये जब साइन किया गया 5 अगस्त को, तो 1 अगस्त और मैंने बताया था ना 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा पे मारा था, तो एक दिन बाद 18 एनिवर्सरी होती हिरोशिमा अटैक की, तो इसलिए ही साइन किया गया कम करने के लिए। इसी के बाद इसके अलग अलग वर्जन आए, CTBT, NPT, है ना, ये इसके वर्जन्स आए। CTBT में कहा गया कि आप टेस्ट ही नहीं कर सकते, जल थल छोड़ो, टेस्ट करना ही बेकार है। इसलिए जो है अमेरिका इनके कमांडर को मार देता है, ईरान के, ईरान को टेस्ट नहीं करने देता है, इसराइल मारता है, है ना। तो इसी ट्रीटी के दौरान ये मारता है अमेरिका।
यूनाइटेड किंगडम जो ब्रिटेन है ना, ब्रिटेन जिसमें स्कॉटलैंड आते हैं, वेल्स आता है, इंग्लैंड आता है और नॉर्थ आयरलैंड, इसे कहते हैं यूनाइटेड किंगडम, और यूएसएसआर, इन्होंने मॉस्को में बैठकर एक ट्रीटी साइन करी। साइन तो 5 अगस्त को हो गई, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट करा गया 10 अक्टूबर, है ना। साइन करना और इम्प्लीमेंट करना अलग चीज़ होती है। हमारा भी कॉन्स्टिट्यूशन 1949 में हो गया था तैयार, लेकिन 1950 में तो करा था इम्प्लीमेंट, तो ये दोनों चीज़ अलग होती हैं। 10 अक्टूबर को इम्प्लीमेंट करा गया। अगली ट्रीटी हमारी आती है एनपीटी, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। इसमें क्या है, ट्रीटी में कहा गया कि एक, एक जनवरी 1967 से पहले जिनके पास न्यूक्लियर है उनके पास हैं, उनके पास रहेंगे, लेकिन इसके बाद जो करेगा नहीं करने देंगे, नहीं होगा उसका टेस्ट। अब ऐसा देखो क्या है, या तो भाई सबके मिटाओ या सबके रहने दो, है ना। तो भारत को कहा गया आप भी साइन करो इसे। भारत ने कहा हम क्यों करें भैया, सीधा सीधा दिख रहा है भेदभाव है। अच्छा आप तो 1967 चाइना, ये फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, यूएसएसआर, इनके पास तो थे, पहले ही कर लिए थे 1950, 52 में तो बना के बैठे था हाइड्रोजन बम यूएसएसआर और अमेरिका, तो हाइड्रोजन बम जब के समय। और आप कह रहे थे कि आप मत करो साइन, भारत ने कहा क्यों ना करें भाई, हमारा डिफेंस है। फिर 1998 में जाकर पोखरान करा था हमने, पोखरान में हमने वैसे भी इसका उल्लंघन नहीं किया, हमने जमीन के अंदर किया था, हमने ना ही जमीन के ऊपर एटमॉस्फेयर में किया, ना अंतरिक्ष में किया और ना पानी में किया, जमीन के अंदर किया। फिर अमेरिका आया था, अमेरिका ने हम पे बैन लगाए थे। अमेरिका ने कहा था हम तुम्हें कभी भी सर्टिफिकेट प्रमाणित नहीं करेंगे, तुम भी एक न्यूक्लियर संपन्न देश हो। अटल बिहारी वाजपेयी थे प्रधानमंत्री, सामने बोला था तुम क्या प्रमाणित करोगे? अरे भाई आपके अंदर ब्रेन है, ये किसी को सर्टिफिकेट देने की जरूरत है क्या? है तो है। और बोला था दूसरी बात, अगर प्रमाणित करना भी है ना हमें, आ जाना जंग के मैदान में, बता देंगे है कि नहीं, जब चलेगा पता चल जाएगा। तो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में इतना भेदभाव था। तो ये ट्रीटी साइन करी गई 1 जुलाई 1968 में, और मैंने जैसे कि बताया साइन करना और इंप्लीमेंट करना अलग-अलग चीजें हैं। इंप्लीमेंट करी गई 5 मार्च को 1970, ठीक जी। पहले वाली कितने में करी थी? 1963। दूसरी वाली कितने में करी है? 1968 में। अब तीसरी वाली कितने में करेंगे? 1969 में। तीसरी वाली कौन सी? साल्ट 1। बहुत से कहेंगे नमक, नहीं, साल्ट। साल्ट का मतलब स्ट्रेटेजिक arms लिमिटेशन टॉक, मतलब स्ट्रेटेजिक जो भी हथियार होते हैं। एक तो ये होता है टैंक टॉप मारो, स्ट्रेटेजिक नहीं है तो सीधा उड़ाना है, टैंक मारो।
लेकिन एक होता है स्ट्रेटेजिक, ब्रह्मोस, काली, बड़े बड़े सुपरसोनिक, एस फोर हंड्रेड, ये है स्ट्रेटेजिक। इनको कम करने के लिए जो वार्तालाप, जो बातचीत हुई, उसमें कहा गया सैल्ट ट्रीटी फर्स्ट। तो ये 1 नवंबर 1969 को साइन करी गई। किसके द्वारा? यूएसएसआर के लीडर लियोनिड ब्रेजनेव के द्वारा और यूएसए के प्रेसिडेंट रिचार्ड निक्सन के द्वारा। और इंप्लीमेंट ये जाके हुई 1972 में। ऐसे इसमें कहा गया, दो चीजें कही गई इसमें जब 1972 में हुआ था। एक तो कहा गया कि हम Anti ballistic missile treaty बनाएंगे, एएम कहा गया इसको, anti ballistic missile treaty AMT। इसमें क्या कहा गया, जो मिसाइलें 300 किलोमीटर स्पीड से ज्यादा मारती हैं, मतलब जो स्ट्रेटेजिक होती हैं, बहुत हार्ड वाली होती हैं, जिनके आगे टॉप रहता है, जो रेडार को पकड़ के जाती हैं, I hope आप समझ रहे होंगे, उनको हम बैन करेंगे। जैसे कि ब्रह्मोस वगैरह, इतनी बड़ी बड़ी मिसाइलें जो न्यूक्लियर ले जा सकती हैं, न्यूक्लियर तो खतरनाक था, इनको हम बैन करेंगे। इसकी बैन करने के लिए ये ट्रीटी बनाई। दूसरा कहा गया हम ऑफेंसिव हथियारों को बैन करेंगे। दो चीजें इसमें कही गई। अब इसकी पहली वार्ता तो हो गई 1972 में अक्टूबर में, लेकिन इसकी दूसरी वार्तालाप 1972 में ही हुई और कुछ महीने बाद नवंबर में। इसमें भी सेम चीज कही गई कि हम ऑफेंसिव हथियारों को कम करेंगे। वार्तालाप समझ रहे हो, जैसे भारत और चाइना के बीच में होती रहती है वार्तालाप गलवान घाटी में, कि हम ऐसे कम करेंगे, बहुत सारी चीजें बताई जाती हैं, बैठकें होती हैं। इसमें भी यही वार्तालाप में बढ़ाया गया, डायलॉग्स बढ़ाए गए। इसमें यूएसएसआर के लीडर तो वही थे लियोनिड ब्रेजनेव, लेकिन अमेरिका के नए प्रेसिडेंट आ गए थे जिमी कार्टर जी। तो इनके बीच में ये वार्तालाप हुई। अब तीसरी एक ट्रीटी हुई बहुत important, START, START first, strategic arm reduction treaty. इसमें जो है यूएसएसआर के प्रेसिडेंट थे वो थे मिखाइल गोर्बाचेव, आपको पता होगा जनरल सेक्रेटरी रहे हैं कम्युनिस्ट पार्टी के 1985 में। और दूसरे लीडर थे यूएसए के प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश, सीनियर कहा जाता था इनको, पता नहीं क्यों। और अब इसके बाद जब ये साइन हुआ, ये मॉस्को में साइन हुआ था 31 जुलाई 1991 में। इसकी पहली बैठक 1991 में हो ही गई थी। अब इसकी दूसरी बैठक हुई 1993 में 3 जनवरी। यूएसएसआर के प्रेसिडेंट बदल गए थे, बोरिस येल्टसिन आ गए थे और दूसरे अमेरिका के तो वही थे। और इसमें वही बात कही गई कि हम ऑफेंसिव हथियारों को कम करेंगे, इस पे डायलॉग हुआ और जाकर इम्प्लीमेंट हुआ। ये सारी ट्रीटी पूरे विश्व के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी।
क्योंकि पूरा विश्व तो सोच ही रहा था कि हम इस युद्ध को कैसे कम करें, इस Cold war को कैसे खत्म करें, लेकिन अब सुपर पावर ने भी खुद सोचा कि हम एक्चुअली में कैसे कम करें, क्योंकि नुकसान तो सभी का होगा, सुपर पावर कहाँ बच जाएंगे जब वो न्यूक्लियर मारेंगे। तो दोस्तों ऐसे हुआ, पहले हुई 1963 में, फिर 69, 67, 69 में, उसके बाद 72 में, 72 के बाद ये अब 91, 93, ये सारी treaties हुई। I hope आपको समझ आ गया होगा, यही सारी treaties थी जो सुपर पावर के बीच में हुई थी, इसी में यही चीज़ कही गई थी। अब अगली वीडियो में हम मिलेंगे Bharat की भूमिका को लेके, Bharat ने क्या रोल निभाया, क्या Bharat ने जो नैम पॉलिसी अपनाई थी वो सही साबित हुई या बेकार, इसी के ऊपर चर्चा करेंगे अगली वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।